अब जानका सबसे खराब रोग क्या है? मोटापा मोटापा कम करना है तो भरपेट गुड़ खाइए, भरपेट तिल खाइए, भरपेट मुंगफली खाइए, मोटापा भी कम हो जाए तो गुड़ खाइए, मेरा कहने का मतलब यह है अब गुड के कितने preparation है हमारे घर में गुड का तिल का preparation एक है तिल पट्टी कहते हैं गजक गजक तो भरपूर गजक खाईए क्यों खाईए जी तिल है और गुड है गुड में जो chemical है और गैनिक तिल में लगवक वही सब है जो गुड में तिल भी छारी है गुड भी छारी है और दोनों छारी चीज़े खाएंगे तो पेट के अमलों को balance करती रहेंगी तो तिल गुड रोज खाईए माने तिल की पट्टी बनाईए गजक बनाईए नहीं तो तिल का लड़ू बनाईए गुड के साथ बनाईए फिर इसी तरह से मुणफली है मुणफली भी छारी है और गुड भी छारी है तो मुणफली और गुड मिला के वो पट्टी आती है वो खाईए बच्चों को खिलाईए और आपके पास जो भी preparation है गुड तिल के गुड मुणफली के वो सब बनाईए और ये जो 3-4 महीने हैं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक भरपेट खाईए, भरपूर खाईए, क्योंकि इस समय आपके शरीर को इनी की जरूरत है, तो कफ जिन्दगी से बहुत बहुत दूर रहेगा, तिल खा रहे हैं, गुड़ खा रहे हैं, मुंगफली खा र आपको डर है ना, तिल खाएंगे जी, उसमें से तेल है, तेल तो है तिल में, लेकिन वो HDL वाला, LDL वाला नहीं है, VLDL, ये मुटापा जो है ना, वो VLDL और LDL का चक्कर है, HDL जैसे ही बढ़ेगा, मुटापा अपनी आपकम होगा, पेट अंदर ही जाएगा, आप में से कोई भी मेरे कहने पर 3 महीने एक एको परिमेंट कर लीजे, तिल चबा चबा के खाईए खाने के बाद, 3 महीने के बाद वजन ना पएंगे, 8-10 किलो कम मिले, कम से कम इतना कम मिले, खाना खाया, खाने के बाद आप सौफ खाते हैंना, सौफ की जगे तिल खाई, और काला ख जी कहते हैं कि तिल खाने का सबसे अच्छा समय वही है जो आज चल रहा है ये फरवरी तक चलेगा तो फरवरी तक और कभी बहुत ज्यादा लिब्रल हों तो होली के दिन तक वो कहते हैं तिल खाने का समय है होली होते ही तिल कम करिए या खतम करिए फिर कुछ और चीज यूरिक एसिड जमा हो गया जी यूरिक एसिड यूरिक एसिड क्या है अमली ही तो है तो ये यूरिक एसिड आपको कम करना है तो गांट के सब जो मने जोडों के दर्द आपको कम करने हैं तो इन के लिए ये सब चिकित्सा बताईए है तिल है गुड है और मैंने एक चीज ब झाल झाल